स्टॉक में इन्वेस्ट करने का इंपॉर्टेंट पार्ट उन थीम्स को आइडेंटिफाई करना है जो आने वाले समय में इन्वेस्टमेंट नैरेटिव को डोमिनेट करेंगे। आज अगर हम ऐसी थीम्स के बारे में सोचते हैं तो कुछ चीज़ें हमारे माइंड में आती हैं, AI, cyber security, health care innovation and of course renewable energy. अब अगर आप न्यूज़ पढ़ते हैं तो आपको प्लैनेट पर ग्लोबल वार्मिंग के इफेक्ट्स के बारे में सब पता होगा। अकॉर्डिंग टू नासा 1880 में रिकॉर्ड कीपिंग की शुरुआत के बाद से अर्थ के सरफेस का एवरेज टेम्परेचर 2023 में सबसे ज़्यादा था। हालांकि कुछ डेकेड से क्लाइमेट चेंजेस का इम्पैक्ट कम करने के लिए फॉसिल फ्यूल्स पर डिपेंडेंस कम करने की बात हो रही है, लेकिन पिछले कुछ सालों से इस डायरेक्शन में ज़्यादा डिटरमिन्ड टारगेट बेस्ड स्टेप्स उठाए जा रहे हैं और यही बात रिन्यूएबल या ग्रीन एनर्जी को इतना पावरफुल investment theme बनाती है। Hello and welcome to ET Money Hindi. आज हम renewable energy को as an investment theme discuss करेंगे। अब जैसा कि आप पहले से ही जानते होंगे, renewable energy includes natural sources of energy जैसे कि wind, solar, hydro, geothermal, biomass and so on. क्योंकि ये एनर्जी के क्लीनर और ज़्यादा सस्टेनेबल फॉर्म्स हैं, इसीलिए कई इन्वेस्टर्स के लिए ये थीम सिर्फ रिटर्न्स के बारे में नहीं बल्कि एनवायरनमेंट को लेकर रिस्पॉन्सिबल बनने के बारे में भी है। अगर आप ESG कॉन्शियस इन्वेस्टर हैं तो ये थीम आपके पोर्टफोलियो का सेंटर पीस भी हो सकता है। इस video में हम ये समझने के लिए कुछ डेटा देखेंगे कि renewable energy इन्वेस्टर्स के बीच हॉट फेवरेट क्यों है। हम उस फ्रेमवर्क पर भी डिस्कशन करेंगे जिसका यूज़ आप इस थीम में इन्वेस्ट करने के लिए कर सकते हैं। साथ ही कुछ स्टॉक्स पर भी डिस्कशन करेंगे, बट पहले एक इंपॉर्टेंट डिस्क्लेमर। हम इस video में स्टॉक्स के बारे में बात करेंगे लेकिन हम इन स्टॉक्स को रेकमेंड नहीं करते हैं। अगर आप इस video में मेंशन किसी भी स्टॉक में इंटरेस्टेड हैं तो अपनी तरफ से एडिक्वेट रिसर्च ज़रूर करें। साथ ही आपसे रिक्वेस्ट करूंगी कि अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें ताकि आप हमारा कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। तो आइए renewables के बारे में कुछ फैक्ट्स और डेटा से स्टार्ट करते हैं। IBEF की दिसंबर 2023 की renewable energy रिपोर्ट हमें India में renewable energy के पोटेंशियल के बारे में बहुत कुछ बताती है। IBEF एक ट्रस्ट है जिसे Ministry of Commerce and Industry ने इंडियन प्रोडक्ट्स और सर्विसेज को प्रमोट करने के लिए एस्टैब्लिश किया है। आइए इस रिपोर्ट के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स पर एक नज़र डालते हैं। वन, पॉपुलेशन के कंपैरिजन में India के पास कन्वेंशनल एनर्जी रिसोर्स कम है, लेकिन India के पास solar and hydro power resources abundance में है, इसीलिए रिन्यूएबल सप्लाई एंड डिमांड के गैप को ब्रिज करने में लीडिंग रोल प्ले करने के लिए तैयार है।
सेकंड, इंडिया ने अपने लिए कई एम्बिशियस टारगेट सेट किए हैं। The plan is कि देश में 2030 तक कार्बन इंटेंसिटी को 45% तक कम किया जाए, 2030 तक रिन्यूएबल से 50% क्यूमुलेटिव इलेक्ट्रिक पावर इंस्टॉल हो जाए और 2070 तक नेट जीरो कार्बन एमिशंस का टारगेट अचीव किया जाए। थर्ड, इस डायरेक्शन में as a major step financial year 23 में जोड़ी गई पावर जनरेशन कैपेसिटी का 97% रिन्यूएबल से आया। 2014 के बाद से इंडिया के renewable energy सेक्टर में लगभग 5.2 लाख करोड़ रुपए का इन्वेस्टमेंट हुआ है। अगर हम पिछले कुछ सालों में renewable energy की installed capacity पर नज़र डालें तो ये 15.4% पर एनम रेट से बढ़ी है। अब इंडिया में 2030 तक इस कैपेसिटी को 450 गीगावाट्स तक बढ़ाने का प्लान है। ये टारगेट 2030 तक लगभग $221 बिलियन की investment opportunities provide करेगा। Government various policies के थ्रू renewable energy को promote कर रही है। इनमें $2.4 billion का National Hydrogen Mission, solar PV manufacturing में PLI scheme और rooftop solarisation of one crore households जैसे recently announced plans included हैं। ये सब renewable energy के promising future के बारे में बताते हैं और जो मैंने डिस्क्राइब किया है it's only the tip of the iceberg, और इसीलिए renewable energy stocks आपके लॉन्ग टर्म पोर्टफोलियो का पार्ट होना चाहिए। लेकिन आपको स्टॉक्स किस तरह पिक करने चाहिए, इसी पर हम आगे डिस्कशन करेंगे। इससे पहले कि मैं स्टार्ट करूं, I would like to remind you कि हमारा इंग्लिश यूट्यूब चैनल भी है और एक चैनल इन्वेस्टमेंट्स के बेसिक्स के लिए है जिसका नाम 5 मिनट फाइनेंस है। इसीलिए अगर आप हमारे वीडियोस इंग्लिश में देखना चाहते हैं, अगर आप इन्वेस्टमेंट के बेसिक्स सीखना चाहते हैं तो इन चैनल्स को सब्सक्राइब ज़रूर करें। लिंक्स डिस्क्रिप्शन में है। तो हम 3 स्टेप फ्रेमवर्क discuss करेंगे जिसे फॉलो करके आप सभी पावर स्टॉक्स में से इस थीम में इन्वेस्ट करने के लिए स्टॉक्स शॉर्टलिस्ट कर सकते हैं। फर्स्ट, 1000 करोड़ से कम मार्केट कैप वाली कंपनीज को फिल्टर आउट करें। इस क्राइटेरिया के बेसिस पर कई सारी स्मॉल कंपनीज बाहर हो जाएंगी। सेकंड, रिमेनिंग स्टॉक्स में से उन कंपनीज को रिमूव कर दें जिनका डेट टू इक्विटी रेशियो 2 से ज़्यादा है। Debt to equity ratio popular leverage या सॉल्वेंसी मैट्रिक है जो किसी कंपनी की इक्विटी को उसके डेट से कंपेयर करता है। ये रेशियो जितना कम होगा उतना बेटर होगा। Zero debt to equity ratio वाली कंपनी स्ट्रॉन्ग पोजीशन में मानी जा सकती है, लेकिन पावर बिजनेस कैपिटल इंटेंसिव होता है, इसलिए आपको हायर थ्रेशोल्ड की ज़रूरत है और डेट का इक्विटी से डबल होना अच्छा हो सकता है। थर्ड, रिमेनिंग स्टॉक्स में से 2 से कम इंटरेस्ट कवरेज रेशियो वाले स्टॉक्स को रिमूव कर दें। इंटरेस्ट कवरेज रेशियो हमें बताती है कि क्या कोई कंपनी अपने डेट से ओरिजिनेट होने वाले इंटरेस्ट कॉस्ट को सर्विस करने की पोजीशन में है या नहीं। फॉर अ गिवन पीरियड इसे इंटरेस्ट एक्सपेंस से एबिट या अर्निंग्स बिफोर इंटरेस्ट को डिवाइड करके कैलकुलेट किया जाता है।
आपको उन कंपनीज को भी रिमूव कर देना चाहिए जिनकी रिन्यूएबल स्पेस में कोई प्रेजेंस नहीं थी। ये मैनुअल एक्सरसाइज हो सकती है क्योंकि आपको हर कंपनी के बिजनेस सेगमेंट्स को चेक करना होगा। अब अगर आप इस फ्रेमवर्क को अप्लाई करते हैं तो लिस्ट में जगह बनाने वाली कंपनीज कौन सी हैं और आप उन्हें किस तरह इवैल्यूएट करते हैं? वेल, हम नेक्स्ट सेक्शन में एग्जैक्टली इसी पर डिस्कशन करेंगे। अब जिस फ्रेमवर्क के बारे में हमने ऊपर बात की थी उसे अप्लाई करने के लिए हमें 16 स्टॉक्स की लिस्ट मिली है। इन सभी 16 कंपनीज की रिन्यूएबल स्पेस में किसी न किसी तरह की प्रेजेंस है, बट do note कि इनके बिजनेसेस वाइडली वेरी कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, इन 16 कंपनीज में NTPC, Adani Power, Tata Power, Torrent Power, NHPC, SJVN जैसी पावर जनरेशन कंपनीज हैं। ये power generation companies thermal dominated या रिन्यूएबल डोमिनेटेड हो सकती हैं, जैसे NTPC, Tata Power, Adani Power thermal dominated companies हैं जिनका कुछ प्रेजेंस रिन्यूएबल्स में भी है। On the other hand, NHPC and SJVN largely सिर्फ रिन्यूएबल स्पेस में काम करती हैं। और फिर ऐसी कंपनीज भी हैं जो पावर जनरेशन में हैं लेकिन उनके पास दूसरे मेजर वर्टिकल्स भी हैं। फॉर एग्जाम्पल, BF Utilities का इंफ्रा स्पेस में प्रेजेंस है लेकिन इसके विंड फार्म्स भी हैं। GVK Power and Infra thermal and renewable segment दोनों में ऑपरेट करती है लेकिन इसके एयरपोर्ट्स एंड रोड एसेट्स भी हैं। थर्ड सेट ऑफ कंपनीज में इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स, ईपीसी और engineering, procurement and construction companies, turnkey solution providers हैं। For instance, Insolation Energy solar module, solar power control units और सोलर बैटरीज मैन्युफैक्चर करती है। Waaree and KP Energy EPC business में है। Urja Electric two wheelers and batteries manufacture करती है। रिन्यूएबल स्पेस में ऑपरेट करने वाली कंपनीज के वेरिड बिजनेस मॉडल्स को देखते हुए जब आप रिन्यूएबल थीम को कंसिडर करते हैं तो आपको कुछ चीज़ें करने की ज़रूरत होगी। नंबर वन, रिलेटेड कंपनी के बिजनेस मॉडल को समझें। करंटली रिन्यूएबल्स पर कितनी फोकस्ड हैं और ये रिन्यूएबल्स के किस सब सेगमेंट पर फोकस्ड हैं। नंबर टू, रिन्यूएबल स्पेस के लिए कंपनी के विजन एंड स्ट्रैटेजी को समझें। आइए इसे समझने के लिए Tata Power का केस लेते हैं। हम जिस डेटा के बारे में बात करने जा रहे हैं वो Tata Power की फाइनेंशियल ईयर 23 की एनुअल रिपोर्ट से लिया गया है। Tata Power integrated power company है, तो ये power value chain, generation, transmission, distribution and new age energy solutions के सभी सेगमेंट्स में प्रेजेंट है। Tata Power की renewable energy generation capacity 3927 megawatts है। इसकी conventional energy generation capacity 10,183 megawatts है, यानी 2.6 टाइम्स बिगर। ये Tata Power को थर्मल पावर मेजर बनाता है जहां तक इसकी कैपेसिटी का सवाल है। रिन्यूएबल्स जनरेशन कैपेसिटी के अलावा Tata Power के पास 3700 से ज़्यादा ईवी चार्जिंग पॉइंट्स हैं। इसने 1650 मेगावाट से ज़्यादा की सोलर रूफटॉप प्रोजेक्ट्स को एग्जीक्यूट किया है। इसकी सोलर सेल्स एंड मॉड्यूल्स की मैन्युफैक्चरिंग कैपेसिटी 4.6 गीगावाट्स है। ये कंपनी के फ्यूल मिक्स के ब्रेकअप को चेक करने के लिए भी यूजफुल होगा।
Renewables की 37% इंस्टॉल कैपेसिटी में से सोलर का शेयर सबसे बड़ा 21% है। इसलिए अगर आप renewables के सोलर सेगमेंट में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो Tata Power can be a possible bet. वहीं इसकी हाइड्रो और विंड कैपेसिटीज कंपैरेटिवली स्मॉलर हैं। कैपेसिटी के मामले में सोलर कंप्राइजेस 2995 मेगावाट्स, जबकि हाइड्रो एंड विंड कॉन्स्टिट्यूट्स 880 और 932 मेगावाट्स रिस्पेक्टिवली। Tata Power ने 2045 से पहले क्लीन एंड ग्रीन पोर्टफोलियो के थ्रू 100% जनरेशन अचीव करने के लिए भी कमिट किया है। Currently predominantly thermal power producer होने के बावजूद ये फॉरवर्ड लुकिंग स्टेटमेंट हमें कंपनी की renewables को लेकर कमिटमेंट शो करती है। कंपनी ने अगले पाँच साल के लिए अपना विजन भी बताया है। इसका प्लान 25,000 से ज़्यादा ईवी चार्जिंग पॉइंट्स बनाने और रूफ टॉप सोलर में 30% मार्केट शेयर अचीव करने का है। ये अपने renewables पोर्टफोलियो को ओवर 15 गीगावाट्स बढ़ाना चाहता है। ओवरऑल Tata Power के पास ना सिर्फ सिग्निफिकेंट फुटप्रिंट है, बल्कि ये आने वाले सालों के लिए renewables के लिए भी डेडिकेटेड है। इसीलिए जब आप renewables पर अपना रिसर्च शुरू करते हैं तो जिन कंपनीज में आप इंटरेस्टेड हैं उनकी एनुअल रिपोर्ट पढ़ने में कुछ टाइम स्पेंड करना बेटर होगा। ऐसा करने से आपको इस बात का फेयर आइडिया हो जाएगा कि कंपनी करंटली किस पोजीशन में है और फ्यूचर में क्या करने का प्लान कर रही है। अब नेक्स्ट मेट्रिक पर चलते हैं जो है आरओसीई या return on capital employed. ROCE एक इंपॉर्टेंट प्रॉफिटेबिलिटी मेट्रिक है, स्पेशली कैपिटल इंटेंसिव कंपनीज के लिए। ये ऑपरेटिंग प्रॉफिट को इन्वेस्टेड कैपिटल से डिवाइड करके कैलकुलेट किया जाता है। Now let me explain it quickly. किसी भी कंपनी के पास कैपिटल के दो सोर्सेज होते हैं, इक्विटी एंड डेट। इक्विटी जो शेयर होल्डर्स कंट्रीब्यूट करते हैं और डेट जो कंपनी को एक्सटर्नल फाइनेंसिंग के थ्रू मिलती है। आरओसीई ये असेस करने में हेल्प करता है कि कंपनी अपने कैपिटल, इक्विटी एंड डेट दोनों को कितना प्रोडक्टिवली डिप्लॉय कर रही है। तो ये जितना हायर होगा उतना बेटर होगा। ये आरओई यानी रिटर्न ऑन इक्विटी के कंपैरिजन में ज़्यादा कॉम्प्रिहेंसिव मेट्रिक है जो सिर्फ शेयर होल्डर्स के कैपिटल पर रिटर्न्स मेजर करता है। सोलर renewable energy stocks का 5 ईयर एवरेज आरओसीई 28% से 1.34 के बीच है। इस लिस्ट में top companies Insolation Energy, Waaree Renewable and KP Energy है। ओके, आइए 15% या उससे ज़्यादा की 5 ईयर एवरेज आरओसीई वाली कंपनीज को फिल्टर आउट करें जिसमें 15% को इन्वेस्टेड कैपिटल के लिए गुड रिटर्न नंबर माना जाता है। तो आइए उन कंपनीज को फिल्टर आउट करें जिनका आरओसीई 15% या उससे ज़्यादा है, क्योंकि 15% रिटर्न इन्वेस्टेड कैपिटल पर सपोजिटली अच्छा है। ऐसा करने पर हमारे पास सिर्फ 5 नाम बचते हैं, Insolation, Waaree, KP Energy, BF Utilities and GVK Power.
फाइनली आइए एट प्रेजेंट जो रीजनेबली प्राइस स्टॉक्स हैं उन्हें सेलेक्ट करने के लिए वैल्यूएशन क्राइटेरिया अप्लाई करते हैं। हम प्राइस टू अर्निंग्स ग्रोथ या पीईजी क्राइटेरिया का यूज करेंगे। ये for a given period PE ratio को अर्निंग्स ग्रोथ रेट से डिवाइड करके कैलकुलेट किया जाता है। पीईजी रेशो किसी कंपनी के ग्रोथ के रिलेशन में उसके वैल्यूएशन को मेजर करता है। एक से कम का पीईजी रेशो डिजायरेबल माना जाता है। जिन पांच स्टॉक्स को हमने ऊपर शॉर्टलिस्ट किया था उसमें से दो स्टॉक्स का PEG is less than one, इसीलिए जहां तक स्टॉक सिलेक्शन के इस फ्रेमवर्क की बात है, at the moment Waaree and KP energy सबसे ज़्यादा प्रॉमिसिंग स्टॉक्स लग रहे हैं। वारी सोलर ईपीसी बिजनेस में से है। इसने दस हज़ार से ज़्यादा सोलर प्रोजेक्ट्स इंस्टॉल किए हैं जिनकी टोटल ऑपरेटिंग कैपेसिटी 600 मेगावाट्स है। कंपनी सोलर डेवलपर भी है जो सोलर प्रोजेक्ट्स को फाइनेंस, कंस्ट्रक्ट और ओन एंड ऑपरेट करती है। In the last three and five years company ने रेवेन्यू, ऑपरेटिंग प्रॉफिट या एबिट और नेट प्रॉफिट में रोबस्ट ग्रोथ अचीव की है। यहाँ कॉशियस रहने की भी वजह है। स्टॉक करंटली 200 से ज़्यादा के पीई पर ट्रेड कर रहा है। अब पीईजी के कॉन्टेक्स्ट में कंपनी का अल्ट्रा हाई ग्रोथ रेट को देखते हुए ये अंडर वैल्यूड दिखता है। फिर भी कॉशियस रहना चाहिए क्योंकि जनरली इतने हाई ग्रोथ रेट ज़्यादा टाइम तक परसिस्ट नहीं करते। पिछले एक साल में स्टॉक पहले ही स्टैगरिंग 1093% तक बढ़ चुका है। दूसरी कंपनी है केपी एनर्जी। ये विंड एनर्जी पर फोकस्ड है और विंड फार्म्स के लिए EPC operations and maintenance services provide करती है। यहाँ तक कि इसने अपने 18.4 मेगावाट्स के रिन्यूएबल पावर जनरेशन एसेट्स भी हैं। इसके ग्रोथ नंबर्स वारी जितने ज़्यादा नहीं हैं, लेकिन वो अट्रैक्टिव हैं और इस कंपनी के पोटेंशियल के बारे में बताते हैं। केपी 47.1 के पीई पर अवेलेबल है, जो इसके 5 ईयर मीडियन 14.54 से काफ़ी ज़्यादा है। फिर भी जब पीईजी के कॉन्टेक्स्ट में देखा जाता है तो ये अट्रैक्टिव लगता है। पिछले एक साल में स्टॉक में 474% की मैसिव ग्रोथ हुई है। तो क्या आपको वारी एंड केपी एनर्जी खरीदने चाहिए? जैसा कि मैंने इस वीडियो के स्टार्ट में कहा था, हमारा इंटेंशन आपको कोई स्टॉक रिकमेंडेशन देना नहीं है। अगर आप इस वीडियो में मेंशन किसी भी स्टॉक में इंटरेस्टेड हैं तो आपको अपनी तरफ से रिसर्च करनी चाहिए। इस वीडियो में हमने आपको फ्रेमवर्क सजेस्ट करने की कोशिश की है जिसका यूज़ आप renewable energy stocks पिक करने के लिए कर सकते हैं। अब ये सिर्फ एक फ्रेमवर्क है, ना कि द फ्रेमवर्क, इसीलिए बेझिझक इसे अपनी रिक्वायरमेंट्स के अकॉर्डिंग मॉडिफाई कर लें। आप इसमें और मैट्रिक्स ऐड कर सकते हैं या कंपनी के विजन और स्ट्रैटेजी के बेसिस पर ज़्यादा सब्जेक्टिव कॉल भी ले सकते हैं। For example, even though Tata Power final list में नहीं था, लेकिन vision, strategy, backing and Tata group का ट्रस्ट, ये सभी रीजंस इसे रिन्यूएबल स्पेस में potentially formidable long term bet बनाते हैं। इसलिए सिर्फ इस वीडियो के आउटकम पर मत जाइए। स्टॉक इन्वेस्टिंग में असली मज़ा अपनी तरफ से रिसर्च करने और फिर इन्वेस्टमेंट आइडियाज़ ढूंढने में है। And this is all we had for you today. उम्मीद है कि आपको वीडियो इंटरेस्टिंग लगा होगा। अगर ऐसा है तो लाइक, शेयर एंड कमेंट करना ना भूलें। And I will be back with another insightful video soon.
Mutual fund investments are subject to market risks. Read all scheme related documents carefully.